अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के मैच की। ये मैच था पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में। तो भाई आज से जो था पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टी ट्वेंटी सीरीज़ शुरू हुई है पाँच मैचेस की। तो उन पाँच मैचेस की सीरीज़ का पहला टी ट्वेंटी मैच आज था और इस मैच के अंदर जो है न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 46 रन से हरा दिया है। इस मैच के अंदर क्या क्या हुआ, किसने क्या किया, ये सारी अपडेट जो है मैं आपको दूंगा अपनी इस वीडियो के अंदर। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर इसी तरीके की स्पोर्ट्स अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारी वीडियो। आज के मैच की कुछ कहानी इस तरीके से कि आज का जो मैच था पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की पाँच मैचों की सीरीज़ का। इसके अंदर जो है पाकिस्तान की टीम के जो कैप्टन है शाहीन आफरीदी, समझ लें ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद जो है बाबर आजम ने कैप्टनसी छोड़ दी थी टी ट्वेंटी और ओडीआई की और टेस्ट की भी। तो भाई हुआ ये है कि उसके बाद टी ट्वेंटी की टीम का शाहीन आफरीदी को कैप्टन बनाया और टेस्ट टीम का शान मसूद को। तो भाई शाहीन आफरीदी की कैप्टनसी का पाकिस्तान एज अ पाकिस्तान का कैप्टन पहला मैच था आज। तो भाई उन्होंने दो यंगस्टर को चांस दिया है आज के मैच के अंदर। एक तो है अब्बास आफरीदी और दूसरे जो हैं उसामा मीर। उसामा मीर ऑल दो ओडीआई खेल चुके हैं पाकिस्तान की टीम से, लेकिन उनका ये टी ट्वेंटी के अंदर पहला मैच था। तो भाई हुआ कुछ ये है कि पाकिस्तान ने जो है आज के मैच में टॉस जीत के पहले बॉलिंग का फैसला किया। तो भाई हमें ये लग रहा था कि पाकिस्तान का जो है ये फैसला हो सकता है अच्छा भी साबित हो पाकिस्तान के लिए और बुरा भी साबित, कुछ कह नहीं सकते आप, क्योंकि क्रिकेट गेम जो है उसका आखिरी बॉल तक नहीं पता होता कि कौन जीतेगा। तो भाई हुआ फिर ये है कि जब न्यूजीलैंड की बैटिंग शुरू हुई तो न्यूजीलैंड के जो ओपनर्स थे वो आए, तो फिन एलन और डेवॉन कॉनवे जो हैं ये बैटिंग पे आए। तो हुआ ये, हमने ये देखा कि शाहीन आफरीदी जिस चीज़ के लिए मशहूर हैं सबसे ज़्यादा, उन्होंने वही चीज़ की आज के मैच में भी। फर्स्ट ओवर विकेट की वजह से शाहीन आफरीदी मशहूर हैं, तो उन्होंने पहले ओवर में ही डेवॉन कॉनवे को आउट कर दिया था और साइम अयूब ने शानदार कैच पकड़ा था कॉनवे का। तो भाई इस तरीके से पहले ओवर के अंदर ही शाहीन आफरीदी विकेट ले लेते हैं और न्यूजीलैंड का एक रन के ऊपर एक खिलाड़ी आउट हो जाता है। लेकिन फिर हमने ये देखा कि जिस तरीके से न्यूजीलैंड की टीम ने बाउंस बैक किया है और चार्ज लिया है इस मैच के अंदर, उन्होंने पाकिस्तानी बॉलर्स की जो है सही मार लगाई, ग्राउंड के चारों तरफ उन्होंने चौके छक्के मारे। और सबसे बड़ी बात तो ये थी, एडवांटेज ये था कि ये ग्राउंड जो था न्यूजीलैंड के अंदर था और ये ग्राउंड आपको पता है न्यूजीलैंड के अंदर छोटे ग्राउंड होते हैं। तो जिस तरीके से उन्होंने हिटिंग की है न्यूजीलैंड के प्लेयर्स ने, तो जो सेकंड विकेट उनकी पार्टनरशिप लगी थी केन विलियमसन और फिन एलन के बीच में, ये लगी थी 49 रन्स की और फिन एलन जो है 34 रन्स बना के आउट हो जाते हैं 15 बॉलों के अंदर। 15 बॉल्स पे वो 34 रन स्कोर करते हैं, जिसमें से वो तीन छक्के मारते हैं और तीन चौके मारते हैं। फिर 50 रन पे हमने ये देखा कि उनके दो आउट हो जाते हैं न्यूजीलैंड के। फिर हमें लगा कि क्या पता जो है थोड़ा सा जो है न्यूजीलैंड स्लो हो जाए, लेकिन न्यूजीलैंड ने जो है कहा कोई मसला नहीं है, हमारी विकेटें गिरती हैं तो गिरें, लेकिन हम अपनी पॉजिटिव इंटेंट के साथ आज का मैच खेलेंगे और फुल अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगे। और यही हुआ कि उन्होंने पाकिस्तानी बॉलर्स की इतनी मार लगाई है, इतनी मार लगाई है कि शाहीन आफरीदी की भी इन्होंने इतनी मार लगाई कि शाहीन आफरीदी ने भी एक ओवर के अंदर 24 रन दिए थे। तो वही फिर देखने में यही आया कि केन विलियमसन और डैरल मिचेल की एक शानदार पार्टनरशिप लगती है जो न्यूजीलैंड की इनिंग्स को बिल्ड करती है, और इन दोनों की जो थर्ड विकेट पार्टनरशिप होती है वो ऑलमोस्ट जो है तकरीबन 70-80 रन की लगती है। और फिर हमने यही देखा कि मिचेल भी जो है आज के मैच में 61 स्कोर करते हैं, शानदार तेज़ तरीन 61 स्कोर करते हैं। विलियमसन जो है आज के मैच में 57 रन बना के आउट हो जाते हैं और वो जो है 57 रन जो स्कोर करते हैं 42 बॉल्स के ऊपर करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें विलियमसन की तो भाई वो पाकिस्तान की टीम को टारगेट दे रहे हैं, तो 42 बॉल्स के ऊपर 57 रन बुरे नहीं हैं। लेकिन फिर उसके बाद हम उनकी पार्टनर की बात करें फिन एलन की, तो जिस तरीके से उन्होंने अटैकिंग क्रिकेट खेली है, 61 रन स्कोर किए हैं 27 बॉलों के ऊपर, जिसमें से उन्होंने 4 छक्के मारे हैं और 4 चौके मारे हैं। फिर हमने यही देखा कि न्यूजीलैंड के प्लेयर्स जितने भी आए मिचेल के और विलियमसन के आउट होने के बाद फिलिप्स वगैरह, उन लोगों ने भी अटैकिंग क्रिकेट खेली। 11-11, 12-12 बॉलों पे 20 रन, 19 रन, 25 रन ये स्कोर किए और 20 ओवर के एंड के एंड पे न्यूजीलैंड का जो स्कोर होता है वो होता है 226 रन और उनके 8 खिलाड़ी आउट होते हैं। तो भाई अगर हम कुछ पाकिस्तान की बॉलिंग की बात करें और फील्डिंग की बात करें तो भाई पाकिस्तान ने आज बहुत ही बेकार फील्डिंग की है। मिस जो उन्होंने एज़ यूजुअल पाकिस्तान जिस चीज़ के लिए मशहूर उन्होंने कैचेस भी ड्रॉप किए, मिस फील्ड्स की, जिसकी वजह से उन्होंने इतने रन एक्स्ट्रा दिए। और हम अगर बात करें तो भाई फिन एलन अगर जल्दी आउट हो जाते हैं आज के मैच में तो हो सकता था कि प्रेशर बिल्ड होता न्यूजीलैंड की टीम पे, और आमिर जमाल ने जो है उनको अपने पहले ही ओवर में आउट कर दिया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस बॉल पे वो बोल्ड हुए थे आमिर जमाल की, वो बॉल नो बॉल हो गई थी, जिसकी वजह से उनको एक और चांस मिला। और फिर जो है न्यूजीलैंड ने जो है 20 ओवर के एंड पर पाकिस्तान की फुल मार लगाई, चौके छक्कों की बारिश की और 20 ओवर के एंड पे 226 रन बनाने में न्यूजीलैंड कामयाब हो गई। तो भाई अब हम पाकिस्तानी बॉलर्स की कुछ बॉलिंग स्टेट्स की बात करते हैं तो कुछ पाकिस्तान के बॉलिंग स्टेट्स इस तरीके की है कि भाई शाहीन आफरीदी ने आज के मैच में 3 विकेट्स ली हैं 46 रन दे के। उसके बाद अब हम बात करते हैं हारिस रऊफ़ की, तो हारिस रऊफ़ ने 2 विकेट्स लिए हैं आज के मैच में 34 रन दे के। अब्बास आफरीदी की बात करें, उन्होंने आज शानदार बॉलिंग की अपने डेब्यू मैच के अंदर, वो 3 विकेटें लेने में कामयाब हुए और उन्होंने 3 विकेटें सिर्फ 34 रन दे के ली हैं आज के मैच में। अगर अब हम बात करें आमिर जमाल और उसामा मीर की, तो भाई इनकी जो बॉलिंग थी आज के मैच में अप टू the mark बिल्कुल भी नहीं थी, इनकी शदीद मार पड़ी है और बहुत ही एक्सपेंसिव बॉलर्स रहे हैं दोनों पाकिस्तान की तरफ से। आमिर जमाल ने 4 ओवरों में 56 रन दिए हैं विदाउट कोई विकेट, और उसामा मीर ने भी आज के मैच में 51 रन दिए हैं बगैर किसी विकेट के। तो भाई ये थी न्यूजीलैंड की इनिंग्स की अब तक की हाईलाइट।
तो हम बात करते हैं पाकिस्तान की बैटिंग की। तो पाकिस्तान की बैटिंग लाइन में कुछ चेंजेस इस तरीके की थी कि जैसे आप लोगों को पता है कि बाबर आजम और रिजवान ओपनिंग करते थे, लेकिन आज के मैच से में उनका ओपनिंग पेयर चेंज हो गया। रिजवान के साथ आज के मैच में ओपनिंग की है साइम अयूब ने और हमें यही लग रहा था कि जिस तरीके से न्यूजीलैंड के बॉलर्स ने न्यूजीलैंड के बैट्समैन ने बैटिंग की है, पाकिस्तान के बैटर्स भी जो हैं इसी तरीके से बैटिंग करेंगे, क्योंकि ग्राउंड छोटा था तो हमें यही लग रहा था कि पाकिस्तान जो है दो सौ छब्बीस रन जो पाक दो सौ सत्ताईस रन का जो टारगेट है पाकिस्तान आराम से बीस ओवर में चेस कर लेगा। और फिर जिस तरीके से पॉजिटिव इंटेंट से अटैकिंग अप्रोच से साइम अयूब ने आज के मैच में बैटिंग की थी, हमें यही लग रहा था कि पाकिस्तान जो है ये टोटल ईजीली जो है सोलह सत्रह ओवर्स में चेस कर लेगा। लेकिन फिर हमें देखने में यही आता है कि साइम अयूब तो शानदार बैटिंग कर रहे होते हैं, सत्ताईस रन ट्वेंटी सेवन रन स्कोर करते हैं वो आज के मैच में आठ बॉल्स के ऊपर, जिसमें से वो दो चौके मारते हैं और ओह सॉरी दो चौके मारते हैं और तीन छक्के मारते हैं। और उस साइम अयूब और रिजवान की आज के मैच में पार्टनरशिप लगती है वो थर्टी थ्री रन की लगती है। लेकिन बदकिस्मती से साइम अयूब आज के मैच में रन आउट हो जाते हैं और वहीं से एज अ पाकिस्तानी फ़ैन मुझे जो है थोड़ा होप ख़त्म हो गया था। जिस तरीके से साइम अयूब खेल रहे थे तो वो अकेला मैच जितवा देता अगर पाँच दस ओवर खड़ा रहता। लेकिन हम मैंने कहा चलो, हम लोगों ने कहा कि पाकिस्तान के और अभी बैटर्स पड़े हैं, वो फ़खर ज़मान हो गया, बाबर आज़म हो गया, तो ये स्कोर करके पाकिस्तान को मैच जितवा देंगे, क्योंकि पाकिस्तान ने एक शानदार ओपनिंग स्टार्ट ले लिया था। फिर देखने में यही आया कि रिजवान और बाबर आज़म की भी एक छोटी सी पार्टनरशिप लगती है तीस रन की, और वो भी ज़्यादा बड़ा दोनों स्कोर करने में नाकाम रहते हैं। और रिजवान जो है आज के मैच में पच्चीस रन पे आउट हो जाते हैं, मतलब रिजवान ट्वेंटी फाइव रन स्कोर करते हैं फोर्टीन बॉल्स पे, जिसमें से वो सिर्फ दो छक्के मारते हैं और दो चौके मारते हैं। उसके बाद जो है फिर हमने यही देखा कि बाबर आजम के साथ जो है उनका साथ देने आते हैं फ़खर ज़मान। तो इस वक्त पाकिस्तान को एक अच्छी पार्टनरशिप की शदीद ज़रूरत थी जो पाकिस्तान की इनिंग को बिल्ड करती और पाकिस्तान को ये मैच जितवाती। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने यही देखा कि फ़खर ज़मान भी आज के मैच में ज़्यादा बड़ा स्कोर करने में कामयाब नहीं रहे, पंद्रह रन बना के वो भी आउट हो जाते हैं जल्दी, और पाकिस्तान की जो है तकरीबन नब्बे रन पे तीन विकेटें गिर जाती हैं। उसके बाद आते हैं इफ्तिखार अहमद और बाबर आज़म, ये दोनों मिलकर पाकिस्तान की इनिंग को थोड़ा सा बिल्ड करते हैं। दोनों दोनों की एक शानदार पार्टनरशिप लगती है, लेकिन हम शानदार तो नहीं कहेंगे उस पार्टनरशिप को, लेकिन इस इनिंग की, पाकिस्तान की इनिंग की सबसे ज़्यादा बड़ी पार्टनरशिप लगती है और ये होती है फोर्टी रन्स की। तो वही दोनों मिलकर चालीस रन की पार्टनरशिप स्टैंड देते हैं पाकिस्तान के लिए। लेकिन फिर हमने यही देखा इफ्तिखार भी ज़्यादा बड़ा स्कोर करने में नाकाम रहते हैं आज के मैच में और सत्रह बॉलों पे चौबीस रन बना के आउट हो जाते हैं वो। फिर जो है बाबर आज़म जो है आज के मैच में 50 स्कोर करते हैं। बाबर आज़म का जो स्कोर होता है 57 रन होता है और 35 बॉल्स पे वो 50 स्कोर करते हैं, जिसमें से वो छः चौके मारते हैं और दो छक्के। भाई इस पॉइंट पे बाबर आज़म की टीम को शदीद ज़रूरत थी। बाबर आज़म को ये मैच जो है फ्रंट से लीड करना चाहिए था अपनी टीम के लिए और ये मैच पाकिस्तान को जितवाना चाहिए था जिस तरीके से वो सेट हो चुके थे आज के मैच। लेकिन बाबर आज़म हमेशा से यही करते हैं, जिस मैच में उनकी ज़रूरत पड़ती है टीम को उस मैच में वो फ़ौरन ही टीम का साथ छोड़ के चले जाते हैं और आउट हो जाते हैं। और आज के मैच में भी हमने यही देखा कि बाबर आज़म ने अपनी 50 कर ली, 57 रन स्कोर कर ली और वो आउट होकर चले गए जिस वक्त टीम को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी उनकी। और टीम के लिए जो है ये अच्छी चीज़ होती है अगर बाबर आज़म एंड तक खड़े रहते हैं। ऑल्दो पाकिस्तान मैच ना भी जीतता तो बाबर आज़म को चाहिए था कि आज के मैच में वो एंड तक खड़े रहें ताकि थोड़ा बहुत जो है क्या पता कुछ चांस मिल जाता पाकिस्तान को और पाकिस्तान मैच जीत जाता। लेकिन बाबर आज़म का हमने यही देखा कि आज के मैच में 57 रन स्कोर करके आउट होते हैं। फिर उसके बाद हमने यही देखा कि आज़म खान भी आते हैं, वो भी आज़म खान समझ लें टी ट्वेंटी लीग प्लेयर ही हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि उनको जो है आप नेशनल टीम में चांस दो तो उनको एक पिछली सीरीज़ में भी चांस दिया गया था तो उसमें भी वो परफॉर्म नहीं कर पाए थे और आज के मैच में भी दस रन बना के आउट आते हैं। लेकिन अभी हम उम्मीद करते हैं क्या पता आज़म खान अभी अच्छा खेलें, क्योंकि अभी देखें अगर उनको चांस दिया है तो उनको प्रॉपर चांस देना चाहिए, क्या पता वो अच्छा परफॉर्म करें और इन फ्यूचर पाकिस्तान को मैचेस जितवाएं। तो अभी भी हम जो है अपनी टीम को सपोर्ट करेंगे, बैक करेंगे। एक मैच हारने से कुछ नहीं होता, हमें जो है अपनी टीम को सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो आगे इन फ्यूचर जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा है और जो अगली सीरीज सीरीज़ है पाकिस्तान की वो सारी जीते और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जीते। तो भाई आज़म खान भी आज के मैच में आउट हो जाते हैं। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि पाकिस्तान का कोई भी बैटर बड़ा स्कोर करने में नाकाम नहीं कामयाब नहीं रहता और सब जो है पाँच दस रन बना के चौदह रन बना के आउट हो जाते हैं। तो भाई पाकिस्तान की टीम जो है आज के मैच के अंदर 180 रन बना के ऑल आउट हो जाती है अठारह ओवरों में। तो वही पाकिस्तान जो है आज का मैच 46 रन से हार जाता है न्यूजीलैंड से। अगर हम न्यूजीलैंड के बॉलर्स की कुछ बात करें तो वही न्यूजीलैंड के बॉलर्स ने जो है शानदार बॉलिंग की है, पाकिस्तान की टीम को 180 रन पर रिस्ट्रिक्ट कर दिया। और अगर अब उनकी कुछ न्यूजीलैंड के बॉलर्स की स्टैट्स की बात करें तो वो उनकी स्टैट्स कुछ इस तरीके की है कि साउथी ने आज के मैच में चार विकेटें ली हैं पच्चीस रन दे के। उसके बाद एडम मिल्ने ने जो है दो विकेट्स ली हैं पचास रन दे के। सोडी को भी एक विकेट मिली है आज के मैच में थर्टी थ्री रन दे के और सीयर्स ने दो विकेट्स लिए हैं फोर्टी टू रन दे के। तो भाई आज का मैच जो है जो टी ट्वेंटी पाँच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज़ का पहला मैच था और न्यूजीलैंड ने ये मैच जीत के वन ज़ीरो से सीरीज़ में लीड हासिल कर ली है। आज के मैच में जो मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया वो दिया गया मिचेल को। उन्होंने उन, उनको इस वजह से दिया गया क्योंकि उन्होंने शानदार सिक्सटी वन रन स्कोर किए आज के मैच में ट्वेंटी सेवन बॉल्स पे सिर्फ, और उन्होंने चार छक्के मारे थे आज के मैच में और चार चौके मारे। तो भाई पाकिस्तान को उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। अभी शाहीन को हम बैक करेंगे क्योंकि उनकी पहली सीरीज़, कोई मसला नहीं अगर शाहीन हारते भी सीरीज़ तो उनके लिए एक अच्छा एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि लाहौर कलंदर का हमने ये देखा है शाहीन आफरीदी दो सीज़न से कैप्टन है और उन्होंने दो दफ़ा टाइटल जितवाया। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि भाई शाहीन आफरीदी जो है फ्यूचर की सीरीज़ और ये सीरीज़ भी और इंशाल्लाह जो वर्ल्ड कप आ रहा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का यूएसए में, ये शाहीन आफरीदी पाकिस्तान की टीम को जितवा के लेके आएंगे पाकिस्तान। तो अगर आप उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर इसी तरीके की न्यूज़ अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। शुक्रिया।